Hello everybody, my name is ashwanisharma and this is your 10 hours effective study challenge. ये आपका CHALLENGE 2 है। आई होप CHALLENGE 1 कंप्लीट करने के बाद भी, पूरे दिन की पढ़ाई करने के बाद भी आप लोग एनर्जेटिक होंगे और अब वेट कर रहे होंगे अपने CHALLENGE 2 का। आप लोगों ने CHALLENGE 1 को कितना परसेंट कंप्लीट किया है, please do let me know in the comment section. इस चैलेंज की खास बात क्या है, 4 दिसंबर को आपका एग्ज़ाम होने जा रहा है, आज 28 तारीख है, एक हफ़्ता बचा है आप लोगों के पास। लास्ट का एक हफ़्ता बस हम ये कह के निकाल देते हैं कि नहीं, आखिरी टाइम पे टेंशन नहीं लेनी है, पढ़ाई नहीं करनी है। आखिरी टाइम पे भी बहुत पढ़ाई हो सकती है। ऐसा नहीं है कि हम सब कुछ जान सकते हैं या फिर हमने पूरी नॉलेज गेन कर ली है, अब कुछ नहीं बचा है सीखने के लिए। लेकिन हाँ, रिवीजन तो हो सकता है आखिरी के एक हफ़्ते में, और वो रिवीजन बहुत ज़रूरी है। या तो हम पढ़ते नहीं हैं, जो बच्चे पढ़ लेते हैं वो अपने साथ ईमानदारी नहीं रख पाते हैं। कैसे 8 घंटे 10 घंटे पढ़ भी लेंगे, लेकिन उनसे अगर पूछा जाए कि 10 घंटे में आपने क्या पढ़ लिया, कॉपियों के सामने होंगे, कॉपीज़ के सामने होंगे, रिवाइज़ करते रहेंगे, शॉर्ट नोट्स पढ़ते रहेंगे, वीडियोस देखते रहेंगे कि वीडियोस ही देख ली हमने कॉन्सेप्ट्स की, कोई हमें आके पढ़ा रहा है, और उसमें हम बता देंगे अपने आप को कि हमने 10 घंटे पढ़ लिए। लेकिन इस 10 घंटे का कोई यूज़ नहीं है अगर वो इफेक्टिव स्टडी नहीं है। इफेक्टिव स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ 10 घंटे पढ़ना, पहली बात तो 10 घंटे पढ़ लो, आखिरी के टाइम पे 1-2 घंटे ही पढ़ लो, बहुत बड़ी बात है। अभी मैंने आपको चैलेंज दिया है 10 घंटे, क्योंकि आप लोग कर सकते हो इसलिए 10 घंटे बोला है। अगर मुझे ऐसा लगता कि आप लोग इस काबिल नहीं हो तो मैं 2-4 घंटे की बात करता। आप लोग 10 घंटे कर चुक कर सकते हो, इसलिए मैंने आप लोगों को इतना आंका है, इतना पोटेंशियल मैंने जाना है आपका कि इतना आप बड़े आराम से कर लोगे। और ये चीज़ मैंने देखी भी कल वाली वीडियो में, जब सब बच्चों ने चैलेंज एक्सेप्टेड लिखा, मतलब वो अपने आप को आंक रहे हैं कि हाँ इतना तो वो लोग पढ़ सकते हैं। तो जब आप लोगों के पास अपना अकाउंट होता है, जैसे आपने 10 घंटे की पढ़ाई करी और आपसे अगर पूछ ले कि 10 घंटे में आपने क्या पढ़ा, और आप इस मतलब आप बता सकते हो कि आपने क्या-क्या पढ़ा, कि मैंने स्टील पढ़ा पढ़ लिया, मैंने सर्वे पढ़ लिया, सर्वे के मैंने वहाँ से क्वेश्चन किए, ESE के PYQ करे, ठीक है, मैंने शॉर्ट नोट्स पढ़े, इसी सब्जेक्ट के शॉर्ट नोट्स पढ़े, मतलब आपने इफेक्टिव स्टडी की है, आपको पता है आपने क्या पढ़ा है। ये जो मैं आपको काम दे रहा हूँ कि 2.5 घंटे आपको ये करना है, 2.5 घंटे ये करना है, फिर 2 घंटे ये करना है, ये मैं आपको ओवरऑल चीज़ें बता रहा हूँ। अगर आप एक ही एग्ज़ाम से कुछ दिन पहले आप इस तरह से पढ़ोगे कि पूरा दिन लगा के आपने सिर्फ आरसीसी पढ़ लिया, फिर अगला पूरा दिन, पहली बात तो सिलेबस को नहीं टच कर पाओगे। एग्ज़ाम से कुछ दिन पहले ये ज़रूरी है कि आपके हर एक सब्जेक्ट को आपने देखा हुआ हो। अगर कोई भी सब्जेक्ट आपका ऐसा होगा कि वो 10 दिन पहले आपने पढ़ा होगा, तो एग्ज़ाम में उसके क्वेश्चन करना मुश्किल हो जाता है। आपको ऐसा, आपके माइंड में कुछ ऐसा आता है कि ये तो मैंने बहुत दिन पहले पढ़ा था, और उसका बेसिक क्वेश्चन भी करना मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए मैं इस तरह से ही मैंने ये प्लान बनाया है ताकि आप अगर इस तरह से पढ़ोगे तो एग्ज़ाम से पहले ही सभी सब्जेक्ट को आप देख लोगे, प्लस आप टेक्निकल पैकेज के थ्रू हर एक सब्जेक्ट को एक साथ देखते हो, ठीक है। तो इस तरह से पढ़ोगे तो पढ़ोगे तो आपकी इफेक्टिव स्टडी भी होगी और लॉन्ग सिटिंग भी होगी आपकी स्टडी। तो चैलेंज टू आपका ये है जो कि आपको कंप्लीट करना है। टेक्निकल बूम में आपको एफएम और सर्वे करना है ढाई ढाई घंटे। ये आप वाई सी टी और ई एस सी के पी वाई क्यू से करोगे। ध्यान रहे, फिर से मैं आपको बता रहा हूँ कि जो क्वेश्चन आप कर चुके हो एक बार उसका रिवीजन करोगे, उसको देखोगे, ढाई घंटा लगा के एफएम को देखोगे, ढाई घंटा लगा के सर्वे। इससे ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप पाँच घंटे ही एफएम को दे दोगे तो ये सारी चीज़ें जो बाकी की बची हैं वो छूट जाएंगी। और आपको एक कंप्लीट होल इफेक्टिव स्टडी के लिए हर एक चीज़ को करना ज़रूरी है, हर एक एस्पेक्ट को देखना ज़रूरी है। आपको एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट भी देखना होगा, आपको हर एक सब्जेक्ट के क्वेश्चंस भी देखने होंगे, रैंडम क्वेश्चंस भी देखने होंगे, ताकि आप तैयार हो सको अपने एग्जाम्स के लिए। नेक्स्ट, आपको टेक्निकल पैकेज में ई एस सी सिविल 2016 का ऑफिशियल पेपर टू देखना है दो घंटे में, जितने क्वेश्चन कर पाओ। अच्छा, ये चीज़ कोशिश मत करना, इसके अंदर 120 क्वेश्चन मिलेंगे आपको देखने के लिए कि आप दो घंटे में 120 करने की कोशिश करो और 120 की 120 ढंग से देख ही ना पाओ। 30 कर लो, 40 कर लो, 50 कर लो, जितने आपसे आपकी कैपेसिटी में हो उतने कर लो, लेकिन अच्छे से करो, अच्छे से कॉन्सेप्ट भी सीखो, अच्छे से क्वेश्चंस भी देखो। कोई क्वेश्चन ऐसा लगे कि बहुत टफ है तो उसका एक बार आंसर देख लो, याद भी मत करो, सिर्फ आंसर देख लो, याद हो जाए तो अच्छी बात है। हाँ, एक और चीज़ मैं आपको एक, एक कंडीशन दे रहा हूँ, जिस क्वेश्चन पे भी लिखा हो ट्वेंटी परसेंट आंसर्ड करेक्टली, अगर ट्वेंटी परसेंट से कम लिखा है तो मत करना। वो इतने टफ क्वेश्चन है कि अभी इस टाइम पे सीख पाना उनके लिए मतलब ज़रूरी भी नहीं है आप लोगों के लिए कि अभी आप सीखो उन क्वेश्चन को। मान लो कोई क्वेश्चन पे लिखा है फिफ्टीन परसेंट आंसर्ड करेक्टली, इसका मतलब आप सिर्फ उसका आंसर देखोगे, आंसर याद रह गया तो बहुत अच्छी बात है, रख, याद नहीं करोगे आप आंसर, बस एक बार देख लोगे। दूसरा, उसका सोल्यूशन देखोगे, सॉल्यूशन एक बारी में स्टक, स्टिक हो रहा है, एक, एक बारी में आपको क्लिक हो रहा है तो आप उस सोल्यूशन को देख के समझ लोगे। अगर आपको लग रहा है कि नहीं समझ नहीं पा रहा हूँ मैं इसको, तो टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। जो बीस परसेंट से ज़्यादा वाले होंगे उनको आप देख लोगे एक बारी के लिए, ठीक है। टेक्निकल पैकेज में आपको ये करना है। ये कहाँ पे मिल जाएगा आपको? टेस्ट बुक की टेस्ट सीरीज़ में मिल जाएगा। टेस्ट बुक की टेस्ट सीरीज़ में आप प्रो वर्जन अगर जो खरीद लोगे उसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये होगा आपका दो घंटे का काम होगा, आप अपने हिसाब से टाइम ऊपर नीचे कर सकते हो। मैं आपको दस घंटे का आपको स्केड्यूल बता रहा हूँ। तीसरा, शॉर्ट नोट्स आपको आरसीसी और हाइड्रोलॉजी के रिवाइज़ करने हैं आज, एक घंटा, आधा आधा घंटा कर लेना, या फिर हाइड्रोलॉजी को पंद्रह बीस मिनट कर लेना, आरसीसी को थोड़ा ज़्यादा टाइम दे देना। शॉर्ट नोट्स रिवाइज करने हैं और उसके बाद सब्जेक्ट टेस्ट इसका अटैम्प्ट करना है, आरसीसी का सब्जेक्ट टेस्ट अटैम्प्ट करना है हाइड्रोलॉजी का। और आईएस कोड कल मैंने आपको पढ़ने के लिए दिए थे कि चैप्टर टेस्ट में आईएस कोड के बहुत सारे चैप्टर वाइज टेस्ट दे रखे हैं, तो वो सब करने के लिए दिए थे मैंने आपको। अगर आपने सभी कर लिए होंगे तो एक बार और देख लेना, अगर कुछ याद नहीं होगा तो अब याद हो जाएगा। प्लस चैप्टर टेस्ट देख लेना आरसीसी और हाइड्रोलॉजी के फिर से, अगर आपने नहीं दिए होंगे, या फिर एक बार रिवाइज कर लेना। और तीसरा विश लिस्ट, एक घंटे के लिए विश लिस्ट है। चार से पाँच टॉपिक आपको आज नए सीखने ही हैं, जो आप ऊपर देखो कि एफएम में आपने कुछ नई चीज़ देख ली और आपने लगा आपको कि हाँ ये चीज़ सीखनी चाहिए, तो उसको सीख लेना। सर्वे में कुछ ऐसा लगा या फिर ये आपने क्वेश्चन करते हुए कुछ देखा कॉन्सेप्ट जो आप एकदम से नहीं सीख सकते, लेकिन आप पंद्रह बीस मिनट लगा के दे सीख सकते हो, तो विश लिस्ट में वो कर लेना। तो ये आपका दस घंटे का स्केड्यूल है। देखो चैलेंज स्टार्ट तो हर कोई कर सकता है, हर कोई कर लेता है, ये कोई सौ दो सौ दिन का चैलेंज नहीं है, ये छः दिन का चैलेंज है बस। और छः दिन में अगर आपकी दुनिया बदल सकती है, आपका सी पी डब्ल्यू डी मिल सकता है, तो मेरे हिसाब से तो आपको दिल लगा के जी जान से ये चैलेंजेस करने चाहिए। ये दस घंटे मैं बोल रहा हूँ आपको, आपको दस घंटे से ज़्यादा भी लगाने चाहिए, लेकिन दस घंटे तो मिनिमम करने ही चाहिए आपको, क्योंकि इसके बदले जो आपको मिलने जा रहा है ना, वो लोगों को ज़िंदगी भर लगे रहते हैं तब भी नहीं मिलता। तो ये अपॉर्चुनिटी आपको मिली है तो इसको ग्रैब करो और पढ़ाई करो। मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ, आप अपने लिए मेहनत करो, ठीक है। तो चैलेंज टू है, ऐसे ही चार चैलेंज इसके बाद और बचेंगे, छः चैलेंज करने हैं आपको, और आप डेफिनेटली देखोगे कि रिजल्ट में आपके मार्क्स में कितना अंतर आ जाएगा। आप जब एग्ज़ाम लिखने बैठोगे तो कॉन्फिडेंस किस लेवल पे होगा आपका। तो चैलेंज वन कंप्लीट किया होगा काफ़ी बच्चों ने, जितना भी परसेंट आपने कंप्लीट किया, eighty percent, fifty percent, sixty percent, जितना भी किया, नीचे कमेंट में मेंशन करना इस चीज़ को। आ, मैं बस इतना चाहता हूँ कि आप अपना हंड्रेड परसेंट दो। हर कोई हर चैलेंज पूरा नहीं कर सकता, ना ही कर पाएगा कि हंड्रेड परसेंट ही कर दे वो, लेकिन आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना है, ठीक है। तो मेंशन कर देना और चैलेंज टू को कंप्लीट करने में पूरे दम लगा देने हैं आपको, ठीक है। तो ऑल द बेस्ट आप सबको आपके चैलेंज टू के लिए। That's all for this video, thank you.